सूभम करोती कल्यानम आरोग्यवधन संपदा सत्रू बुद्धी बिना साया दीपर जोती नमस्तुते नमस्ते CCLD20 श्रीज की इस वीडियो पे मैं अभिजीत आप सभी का स्वागत करता हूँ रंगोली मानो जैसे इसके बिना दिवाली अधूरी सी लगती है इन रंगोली से हमारे जीवन के रंगविख ही लूटते हैं इस सिरीज के दोरां हमने दो अद्बुत मैतमेटिकल रंगोली बनाए और आज हम कुछ केमिकल और घर पे मिलने बाली समान को लेकर एक मैजिकल रंगोली बनाएंग ये रंगोली को बनाने के लिए हमें चाहिए मारकर या स्केच पेन, पेपर, टीजर, हिनोप ख्लीन या हल्दी का पेस्ट, सोडियूम हाइट्रोकसाइड या डिटरजन के सॉलूशन, कोई भी प्लेट, सेलो टेप, पेंट ब्रस सबसे पहले, पेपर से एक प्लेट के साइज के अनुसार सर्कल कट कर ले, मारकर पेंट से डिजाइन का आउटलाइन ड्रॉ कर ले अभी जहां आप कलर करना चाहते हैं, वहां पेंट ब्रस से फिनोप्थिन भर ले, अगर आपके पास फिनोप्थिन नहीं है, तो आप हल्दी पेस्ट का इस्तमाग कर सकते हैं एक बार सूख जाने के बाद इस पेपर को प्लेट के बेस में चिपका दे हम जैसे ही इस फिनोप्थिन बाले प्लेट में एन्ने ओएज यानि सोडियोम हाइड्रोकसाइड की सॉलिशन डालता है, तो इसका रंग बदल जाता है और एक मैजिकल रंगोली मिलती है अगर आप ये रंगोली हल्दी के साथ कर रहे हैं, तो आप इसमें डिटर्जेंट की सॉलिशन डाले हमने फिनोप्थिन से जो भी डिजाइन बनाये थे, वो सोडियोम हाइड्रोकसाइड या एन्ने ओएज के संपर्क में आते ही पिंक कलर में बदल गया अगर इन्ने ओएज एक बेस है और फिनोप्थिन एक बेस इंडिकेटर है, जैसे ही ये दोनों कॉंटेक्ट में आते हैं, फिनोप्थिन अपना रंग तुरंग बदल देता है और हमें पिंक कलर देता है और इसके बज़े से हमें एक magical रंगोली मिलती है हल्दी और detergent के case में हल्दी एक indicator की तरह काम करता है और जैसे ही detergent यानि base के संपर्क में आता है हल्दी अपना color red color में change कर देता है और हमें वहाँ पे भी एक magical रंगोली मिलती है आप भी इन indicators को यूज करके अलग-अलग designs बनाएं और अपने दिवाली को magical बनाएं थैंक यू यू